So next question, practice time, page number 127, question third, Rajiya wants change for Rs. 500, Rajiya के पास Rs. 500 के note है और वो change चाहती है, how many notes will she get if she wants in return, तो उसको कितने note मिलेंगे, So in A part, all notes of Rs. 100, सभी note क्या होंगे, उसके पास Rs. 100, means क्या है, कि उसके पास Rs. 500 है, अब वो change चाहती है, Rs. 100, Rs. के note की, तो उसके पास Rs. 100, Rs. के कितने note होगे, So its answer is, number of Rs. 100 notes needed to change the note of Rs. 500, means you have to divide 500, divide by 100, so when you divide 500 by 100, तो 105 है कितने होतने हैं, 500, so answer is 5, so means कि 500 Rs. 100 notes, दूसरी way में भी आप इसको कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे आपर, means क्या कि, 100, plus, 100, plus, 100, plus, 100, plus, 100, count करें इसे, 1, 2, 3, 4, 5, means कितने आगे, 500, होगे आपके पूरे 500, means कि इसका answer क्या आगया, 500 notes, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, और division से भी कर सकते हैं, next be, all 50 Rs. note, अब सभी note उसके पास कितने के होंगे, 50, 50 के होंगे, so number of 50 Rs. notes needed to change the note of Rs. 500, so you have to divide 500 divided by 50, अब यहाँ पर आपको पहले भी करवाया था, तो आपने 10 का table पढ़ना है, ठीक है, 10, 5, 50, 10, 5, 50, 50, 50 कर दिया, एक 0 बच गी, तो उपर 0 लगा दी, ठीक है, अब 50 को आपने 5 से डिवाइड कर दे, तो आपके पास क्या गया, 5 बन जा, 5, अब आपके पास यह 0 बच गी, ठीक है, last में यह 0 आगी, तो 5, 0 सा 0, तो आपके पास यह क्या आगया, 10, means क्या आगया, 10 रुपीज नोट, तो इसके पास 50, 50 के कितने नोट आगे, 10 नोट, इन सी पाथ, all 20 रुपीज नोट, number of 20 रुपीज नोट, निदे तो चेंज दा नोट आगे, 500, तो here you have to divide, 500 डिवाइड वाइड वाइड 20, 500 को 20 से डिवाइड करें, तो आपके पास क्या है, 10 का टेबल, 10 टूज आ 20, 10 फाइड आ कितने बन गे, 50, अब एक 0 आपकी बच गे है, तो एक 0 आपकी लग गे, आप 50 को 2 से डिवाइड करें, तो अब आपके पास क्या जाएगा, 50 को आपने क्या क्या क्या, 2 से डिवाइड किया, means कि 50 को 2 से करेंगे, तो कितना आगे आपके पास, 2 2s are 4, minus करके 1 आ गया, यह आपकी 0 आ गई, 2 5s are 10, ठीक है, तो ऐसे करके आपके पास क्या अंसर आ जाएगा, 25, so your answer is 25 rupees note, so your next question, question D, all 5 rupees note, अब आपके पास सभी note कितने के होंगे, 5 rupees के, और total आपके पास कितना amount है, 500 rupees है आपके पास, ठीक है, so the number of 5 rupees note needed to change the note of rupees 500, means you have to divide 500 by 5, so divide 500 by 5, 5 minus करके आपके पास यह क्या, cancel हो गया, यह 0 आई आपके पास, 500 आ, 0, minus करके कितना, यह भी cancel हो गया, फिर आपकी 0, तो 500 आ, 0, आपने तब तक करना होता है, जब तक क्या आजाए आपके पास, ऊपर से यह जो आपके हैं, numbers यह पूरे cancel ना हो जाए, ठीक है, so its answer is 100, so you have to write 100 rupees, no, so this is your question 3 complete.